नमस्कर दोस्तों और प्यारी मित्रो एस्ट्रोस अपने का मतलब अर्थ यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों यदि आप अपने आपको और अपने परिवार वालों को सुखी, सम्रिध, सुष्थ और हर तरह से खुश और संपन रखना चाते हैं तो घर के अंदर आपको दो व्रिक्ष अवश्य लगाने चाहिए वो भी एक साथ। ये दो व्रिक्ष हैं एक तो केले का पोधा, एक तुलसी का पोधा। केले को भगवान विश्नु का परतीक माना जाता है और तुलसी जी को भगवान, माता, लक्षमी जी का परतीक माना ज तो यदि घर के अंदर आप केला और तुलसी लगाते हैं तो ऐसे में घर से या आपके जीवन में आपके परिवार वालों के जीवन से धुर्बग्ये खतम हो जाता है सबही कस्टों से मुक्ती मिल जाती है घर में सुक समरिदी आती है और कारोबारी हो नोकरी पेशा हो या आप धन के अभाब में जीरे हो तो ऐसे में घर में पैसों की बरसात होती है यानि आपको अलग-अलग मारगों से धनकी प्राप्ती होने लगती है, घर से तंगी दूर होती है, घर की आर्थिक स्थिती मजबूत होती है दोस्तों अब बात आती है कि तुलसी और केले के पोधे को आपको किस दिशा में और कब लगाना चाहिए तो तुलसी जी को या तुलसी जी के पोधे को आपको घर के पुरव या इशान कौन में लगाना चाहिए और गुरुवार के दिन सनानादी करके आपको तुलसी जी के पोधे के पास केले का पोधा लगाना चाहिए दोस्तो सुबह लोजाना उठकर के सनानादी करने के बाद आपको तुलसी और केले किये पोदे जो आपने स्थापित किये हैं उनकी पूजा करनी चाहिए आपको घील का दिया जलाना चाहिए ऐसा करने से धन संपती में बहुत तेजी से वृद्धी होती है कुछ लोगों का भगय कमजोर होता है किसमत खराब रहती है किसमत साथ ने देती तो ऐसे में आपका जो बैड लख है वो गुड लख में बदल जाएगा आपकी किसमत खुल जाएगी आपका साथ देने लगेगी और आपके सबी कारे बनने लगेंगे धनकी आपको कभी भी कमी नहीं आएगी अब जिस भी कारेम को करेंगे या शुरुआत करेंगे उसमें आपको निश्चित तोर पर सफलता मिलेगी जिन भाई भेनों की शादी नहीं हुई है या हो नहीं पा रही है किसी कारण वर्ष तो उनके विवा के योग बनेंगे घर में हर तरह से सुक शांती समरिधी आएगी एक बात आपको और याद रखनी है कि केले के पोधे को दाई और और तुलसी जी के पोधे को बाई और स्थापित करना है और पोधे का हमेशा आपको ख्याल रखना है सही समय पर सुबह सुबह जल अरपित करना है या जल चड़ाना है अगली बात ये कि तुलसी जी के उपर आपको चुनरी जरूर चड़ानी है चुनरी यदि फट जाती है तो चुनरी को बदल देना है दोस्तों ये उपाय आप करके देखें आपको खुद अपनी किसमत बदलती हुई नजर आएगी घर परिवार के हर सादसे पर इसका असर होगा घर से बुरी जो औरजा है वो समाप्त हो जाएगी और घर में साकारातमक शक्ती रहेगी दोस्तों इसके इलावा भी बहुत सारे फायदे हैं घर में केला और तुलसी का पोधा स्थापित करने के जो की आगे के वीडियो में हम बता कर आपको अपडेट रखेंगे तो दोस्तों आज के लिए इतना ही इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपना ख्याल रखें धन्यावाद